दोस्तों यूपी पीसीएस 2021 को लेकर लेटेस्ट अपडेट क्या है, मतलब इसका इंटरव्यू होने के बाद में इसका रिजल्ट कब तक आ जाएगा, इसके बारे में आपको अपडेट करना चाहता हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में ये खबर अभी आज की डेट में अपडेट हुई है। इसमें क्या लिखा है कि यूपी पीसीएस प्रीलिम्स 2021 वाला जो है रिजल्ट निरस्त होने के आदेश के खिलाफ अपील करी जाएगी। आपको पता होगा इलाहाबाद हाईकोर्ट ने, ठीक है, पूर्व सैनिकों को 5% आरक्षण ना दिए जाने की वजह से 2021 के प्रीलिम्स को कैंसिल कर दिया था, रद्द कर दिया था। तो अब क्या है, अब इधर दोस्तों क्या है कि आयोग ने इसका इंटरव्यू भी करवा दिया है। तो अब आयोग पूरी तैयारी में है, वो इस पर एक बार फिर से सुनवाई के लिए अपील करना चाहता है। तो यहाँ पर देखो साफ-साफ लिखा है कि आयोग ने, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने विशेष अपील पर सुनवाई के लिए 16 अगस्त की तारीख पर मोहर लगा दी है, मतलब उसको चुना है। यानी कि इस बार अभी देखो आज है 11 तारीख, 16 तारीख को, 16 तारीख को एक डबल बेंच में इसके लिए सुनवाई होगी। अगर ये ऐसा सब कुछ ना हुआ होता तो 15 अगस्त से पहले ही Final Result आ चुका होता, लेकिन चूंकि अब ये, अ, वैकेंसी जो है कोर्ट में चली गई है तो जाहिर सी बात है कि रिज़ल्ट अभी नहीं आएगा, इसके लिए आपको टाइम वेट करना पड़ सकता है। तो सबसे पहली तो बात यह है कि 16 तारीख तक का तो आपको वेट करना होगा। 16 तारीख को सुनवाई होगी, उस सुनवाई में क्या रिज़ल्ट निकलकर सामने आते हैं, क्या चीज़ें निकलकर सामने आती हैं, उस पर अमल किया जाएगा। तो मानकर चलो लगभग डेढ़ से दो महीना अब इसका रिज़ल्ट के लिए आपको वेट करना पड़ेगा, कम से कम एक महीना तो आपको वेट करना ही पड़ेगा। दोस्तों साथ में ही कोई नया अपडेट आता है तो हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आपको पूरा अपडेट करते रहेंगे।